आज शाम के टाइम मुझे बहुत हल्का फुल्का खाने का मन कर रहा था तो मैंने सोचा क्यों ना हेल्दी और झटपट बनाया जाए, जो गैस जलाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो बस फटाफट से हमने बना लिया। तो चलिए रेसिपी को बनाते हैं। बहुत आसान है, बहुत कम सामानों में बन जाता है। तो यहाँ पे हमने एक उबला हुआ अंडा लिया है। अगर आप अंडा नहीं खाते हो तो स्किप कर सकते हैं, इसके जगह पे उबली हुई आलू ले सकते हो। तो बस हमने अंडे को छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। और ये जो चाट चटपटा बना रही हूँ ना, सच में बड़ा यमी होता है। और खा लेंगे तो पेट आपका भर जाएगा, शाम के टाइम भूख भी नहीं लगेगी, खाना खाने का मन नहीं करेगा। और हमने यहाँ पे एक छोटी कटोरी भर के अंकुरित वाला मूंग ले लिया है, साबुत मूंग मैंने भिगा के रखा था। साथ में हमने यहाँ पे जो है एक बड़ा स्पून हमने यहाँ पे रोस्टेड चना ले लिया है। साथ में हमने हरा मिर्च और प्याज को कट कर लिया था, वो मिला लेंगे। एक टमाटर छोटे कटे हुए वो मिला लेंगे। आप इसमें खीरा, मूली, गाजर डाल सकते हो, बट जो हमारे पास था हमने वही डाला। हरा धनिया डाल देंगे ढेर सारा और इसके बाद यहाँ पे स्वाद के अनुसार सेंधा नमक डाल देंगे। और यहाँ पे डालेंगे चाट मसाला। चाट मसाला मैं घर पे बनाती हूँ, हमने वीडियो डाला है, ज़रूर आप लोग चेक करना। तो यहाँ पे हमने भुना जीरा और धनिया सौंफ ये डाल दिया है और बस इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये हमारी चटपटा घर में चाट बन के रेडी हो गया है। तो ये जो रेसिपी है ना, आप लोग ज़रूर इसको चाय के साथ एंजॉय करिए या फिर आप उसको शाम के टाइम इस तरह से बना के खा सकते हो। बहुत लोग होते हैं शाम के टाइम खाना नहीं खाते हैं, अपना वेट लॉस करना चाहते हो तो ये ज़रूर बनाएं। सच में बहुत यमी बनता है, झटपट बनता है और पेट एकदम फुल हो जाता है। तो देखिए हमने दो मिनट में ये चटपटा चाट बना के रेडी कर लिया है। तो बस देर आप लोग मत करिए, आप लोग भी बनाइए और शाम के टाइम खाना ना खाएं, इसको एंजॉय करें। तो आप हर तरह के मूंगफली चाट, chanachaat, मूंग दाल चाट या फिर छोला चाट इस तरह से बना सकते हो। तो देखिए हमारा ये झटपट बन के रेडी हो गया है। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। और हाँ, एक चीज़ और बोलूँगी, आप लोग मेरी वीडियो को कहाँ कहाँ से देखते हो प्लीज़ कमेंट किया करो, हर कमेंट का रिप्लाई मैं दूँगी। और चलिए मैं खा के बताती हूँ। वाह, इतना यमी चटपटा चाट एक बार बनाएंगे ना तब आपको यकीन आएगा कि कितना परफेक्ट और कितना झटपट बनता है। तो चलती हूँ अब मैं खाने। उम्मीद करूँगी कि रेसिपी अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। Bye bye.